नमश्कार दोस्तों मैं इंकुर उपाथिया है स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल Share Market Analysis में आपके लिए बजार में आज एक नया IPO उपन होती हुँ दिख रहा है लाइफ लोग आने वाली हैं तो start करते हैं सबसे पहले आप IPO का नाम भूल जाओ भी DOMS आपको सिर्फ IPO समझ में आना चाहिए Initial Public Offering IPO आप जब भी किसी भी IPO में पैसा लगाने जा रहे हैं किसी भी A2Z कंपनी आपने डिसाइड कर लिए मेरे को पैसा लगाना है the release IPO में यह मेरा फेवरेट है आपको हमेशा याद रखना है कि एक लौट में ही अप्लाई करना है दुबारा umों हमेशा एक लौट में ही अप्लाई करना है और यह एक लौट ऐसा नहीं कि मैं अंकुर उपद्या है मेया एक ज़राडा में Aकाउंट है मेरा एक अप्स्टोक में Aounce and मेरे 4-5 और DEMET Acaunt है तो मैं सम में एक-एक लगा रहा हूँ नहीं पैन कार्ड एक है को है पशन पेसे सिंगल अलोटमेन्ट आपको कोई IPO पसंद आ रहा है तो आपकी family members के जितने भी demate account है सबसे एक-एक लगाओ तब chances बढ़ते हैं आपके apply allotment मिलने के ये नहीं होता कि आपने सारे demate account अपने सब demate account में लगा दिया अरे उससे क्या लेना देना application एक person की ही है ठीक है लेकिन वही मेरे family में मेरे माता पिता बहन सबका demate account है मैंने सारे demate account से एक-एक लगा दिया तो 10 लोग हो गए यार 57 लोग हो गए उन 57 लोग में एक को भी मिला तो मेरे पास आगया इमान के चलूँगा मैं समझ गए अब मैं ये क्यों कहा रहा हूँ एक lot की value होती है 14,000 से 15,000 की range में maximum जो lot में पैसा लगाते हैं IPO के वो 15,000 होता है और minimum 14,000 के something होता है इससे छोटा IPO बहुत rare ही मिलता है जैसे अभी doms की बात करें तो 14,200 का इसका पैसा लगेगा एक lot के लिए क्योंकि 18 quantity का lot size है 790 का upper band है ठीक है 790 18 to 18 करोगे तो 14,200 के something आ जाएगा तो आपका simple सा view यह होना चाहिए कि मेरे को एक lot लगाना है और मेरे family members में अगर ज्यादा members के demate account है और मेरे को IPO पसंद है तो मैं सबसे एक एक लगाऊंगा अब मैं ऐसा क्यों गर हो इसको बताता हूँ मान के चलो आपको जो IPO पसंद आ रहा है वो दुनिया को पसंद आ रहा है पुरे भारत देश को दबा के subscription आ रहा है तो जब दबा के subscription आ गया तो वो आपको दो lot कैसे दे देगा नहीं मिलने का मिलेगा तो सिर्फ एक ही मिलेगा तो फालतू में पैसा क्यों block करना और एक और बात बताऊ लोगों को लगता है मैं 10 lot लगाऊंगा तो एक lot company देदेगी अरे गलत फैमी में है जिन्होंने एक लगाया होता है न पहले उनको बाढ़ती है company क्योंकि सबको एक lot ही देना है लेकिन देश को अच्छा नहीं लगा या IPO को subscription अच्छा नहीं मिला तो एक lot में कम नुकसान होगा क्योंकि यहां आपने 4 lot लगाए और किसी को पसंद नहीं आए subscribe नहीं हो तो वो 4 के 4 मिल जाने है आपको यानि खराब समय में ही एक से जादा lot मिलता है अच्छे समय में नहीं मिलता है hope आप लोग clear कर गए होगे सारी चीज़े अभी तक मैंने IPO की बात नहीं करी यह जो बात नहीं दी है lifelong आपके काम आएंगी अगर आपने notice ध्यान से सुना होगा तो notice करा होगा तो अब आजाता हूँ IPO पे तो पहले short में describe कर देता हूँ shelter के IPO को shelter finance का जो IPO है mainly काम करता है कि अगर आप जिंदगी में पहला घर लेने जा रहे हो तो आपको finance करने का ठीक है जी इनका mainly काम यह है बट मेरे को लगता है कि आपके लिए finance related इतनी सारी कंपनी है इनका एक आप मान के चलो monopoly कह दो तो ऐसे मैं तो monopoly मानूँ है कि आप मलब सारे लोग Britannia के biscuit बेच रहे है और मैं केवल Britannia के ही biscuit बेच रहा हूँ ठीक है बाकी की दुकान जो है वो सब कुछ बेच रही है ऐसा इनका गाम है तो no doubt आपका मन है तो लगाईए बट मैं ऐसा कुछ इसमें interested हूँ नहीं कि मैं आपसे कों की पैसा लगाना चाहिए Seltr Finance के IPO में IPO की detail ले लीजिए 30 shares का lot size है 493 का upper band है तो इसको भी into कर लेते हैं कितना रुपे लगेगा आपका एक lot में 30 into 493 14,790 एक lot के लिए अपलाई हो रहा है 1200 करोड का issue size है कंपनी का 1200 करोड रुपे जुटाने वाली है कंपनी क्या करेगी To meet future capital requirement towards onward landing यह जो आपका पैसा हैगा यही पैसा कंपनी आगे चलकर और लोगों को बाटेगी लोन के रूप में कंपनी के आगे ऐसे requirements है और normal general corporate purpose के लिए पैसा यूज करने वाली है अब आ जाता हूं doms पे बैकि मैं इसमें यही कहूंगा कि ना लगाए तो ज़्यादा बेटर है दो reason है market life आई तो हमेशा बनता रहेगा बट market highs पे है तो नीचे आ सकता है तो gray market premium भी टूटेगा और listing भी तोड़ी डग मगा सकती है और दूसरी बात ऐसा कुछ मेरे को interest भी नहीं आ रहा है doms का IPO interesting हो सकता है क्योंकि अभी recently sell low का आपने IPO देखा जो 20% उपर trade कर रहा है आपने flare writing का IPO देखा 27% उपर trade कर रहा है doms के IPO की बात किया है तो valuation वाई जैसा कुछ नहीं कि बहुत सुस्ता है महेंगा भी नहीं है तो यहाँ भी 15-20-30% तक के 15-30% के returns के लिए आप apply कर सकते हैं लेकि long term के लिए investment की रहा है अपला इसलिए कहे रहा हूँ कि अभी recently डॉनों IPO जो आये हैं एन कंपनी को दौनों को positive response आया है और अच्छी listing हुई है तो यहाँ भी मैं listing gains के लिए play कर सकता हूँ अगर मैं चाहता हूँ तो company same 1200 crore जुटाने वाली है इसारा quantity का lot size है 790 के साब से 14 220 होते है और part financing of proposed project यह जो पैसा दोगे तो इसमें से कुछ पैसा जाएगा इनका financing को जो इनका project है उसके लिए और general corporate purpose के लिए यूज करने वाले है इस पैसे को तो यह मेरी तरब से आपके लिए detailed video hope आप लोगों को IPO को लेकर थोड़ी सी मदद मिली होगी आपका decision लेने में thank you so much for watching this video have a great day guys